नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं BUXAR KHABAR. 17 जुलाई के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। नजर डालते हैं प्रमुख सुर्खियों पर। कहीं मौत, कहीं दुर्घटना, परेशान रहे लोग। कृषि मंत्री के सामने उठाई भ्रष्टाचार की शिकायत। पिकअप ने मारी ऑटो को टक्कर, बच्ची की मौत। सड़क किनारे मिला शव, दोपहर बाद हुई पहचान। घर में सो रही महिला के साथ जबरदस्ती। पंचायत चुनाव के लिए पहुंची ईवीएम की खेप। अब शहर में खुलेगा नया शोरूम। खबरें और भी हैं हमारे इस समाचार बुलेटिन के प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता यमुना चौक एवं कामधेनु नेक्स्ट, नए जमाने की मजबूत सरिया। बक्सर का अपना Surf Jitu washing powder. Dealer एवं डिस्ट्रीब्यूटर के लिए नीचे दिए गए नंबरों पर करें संपर्क। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। महिलाओं पर इन दिनों अत्याचार की घटनाएं बढ़ी हैं। अगर आप जिले के हालचाल पर नज़र रखते होंगे तो आपने ऐसा महसूस किया होगा। आज शनिवार को भी एक ऐसा ही मामला मुफस्सिल थाना के जगदीशपुर गांव से महिला थाने पहुंचा। पीड़िता ने बताया, शुक्रवार की रात मेरे ही गांव के दो युवकों ने घर में प्रवेश कर मेरे साथ जबरदस्ती की। पुलिस का कहना है, इस मामले में दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्हें शनिवार को जेल भेज दिया गया। दोनों जगदीशपुर गांव के ही रहने वाले हैं। स्थानीय लोगों ने बीती रात ही उन्हें गिरफ्त पकड़ लिया था, लेकिन घर वालों की दबिश के कारण उन्हें छोड़ना पड़ा था। लेकिन शिकायत दर्ज होने के बाद मुफस्सिल एवं महिला थाने की पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए इन दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया, जिन्हें आज शनिवार को जेल भेज दिया गया। इन दोनों के नाम लालजी चौहान और गोलू चौहान है। घटनाएं सिर्फ महिलाओं के उत्पीड़न तक सीमित नहीं है, उनकी हत्या भी हो रही है। बीते दिन सिमरी थाना क्षेत्र के डुमरी गांव से ऐसी शिकायत मिली। वहां दिव्या की शादी डुमरी गांव निवासी अखिलेश कुंवर के साथ हुई थी। शुक्रवार को उसकी मौत हो गई। परिजनों का कहना था वह बीमार थी, बिस्तर से गिर पड़ी और चोट लगने के कारण मौत हो गई। जबकि मायके वाले जो बलिया के रहने वाले हैं, उन्होंने सिमरी थाने में आकर इसकी प्राथमिकी दर्ज कराई। उनका सीधा आरोप था परिवार वालों ने जहर देकर उसकी हत्या की है। हालांकि दिव्या के पिता गुजरात में रहते हैं, यहाँ उसके मामा आए थे जिन्होंने बताया उसे जहर दिया गया है।
किया गया है।
अभी तो मतलब उसके मुँह से झाग आ रही है, इसलिए उसको मारा पीटा भी गया है।
कहाँ की रहने वाली थी लड़की?
लड़की है रामपुर जमुआ, उत्तर प्रदेश बलिया।
जमुआ, उत्तर प्रदेश।
बीते दिन सोमवार को एक बड़ा ही रोचक मामला सामने आया। राज्य के कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह नवानगर में सभा कर रहे थे। वहां किसान भी आमंत्रित किए गए थे। इस दौरान एक किसान ने कृषि मंत्री के सामने खाद की कालाबाजारी से जुड़े मसले को उठाया। पैक्स में गेहूं न बिकने की बात भी उन्होंने इशारे इशारे में कही। इस सभी में अधिकारी भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रहे हैं। आप उन बुजुर्ग के मुखार बिंदु से ही शिकायत को सुन लें।
भी बैठे हुए हैं। वहां तक चाहिए एफसीआई के गोदाम तक। अगर ट्रक के हिसाब से पैसा आप नहीं देते हो तो दो दिन आपकी ट्रक खड़ी कर दी जाएगी, भाड़ा में तुम्हारा सारा नफा नुकसान वह बदल जाएगा। इसकी तरफ मैं आपका ध्यान आकृष्ट करूंगा और मुख्य रूप से अनुमंडल पदाधिकारी महोदय से कि अपने उच्च अधिकारियों से संपर्क करके इस दिशा में वो पहल करें। हमसे लोगों ने कहा कि कोऑपरेटिव के गेहूं बेचवाते हैं, क्या मिलता है? फिक्स रेट जो सरकार का न्यूनतम रेट फिक्स है, किसानों को ये भी पता नहीं। चोरी करते हैं, कम दाम में खरीदते हैं, अधिक दाम में बेचते हैं, चोरी करते हैं तो।
बीते दिन शुक्रवार को शायद मुंडन संस्कार की तिथि थी, इसलिए इस वजह से रामरेखा घाट पर काफ़ी भीड़ देखी गई। सूचना के अनुसार इसी दौरान एक दुर्घटना भी हुई। औद्योगिक थाना क्षेत्र के दलसागर मोड़ के समीप ऑटो को पिकअप ने टक्कर मार दी, जिसमें सवार चांदनी कुमारी, पिता अमित चौधरी निवासी गायघाट की मौत हो गई। एक दिन पहले अर्थात गुरुवार को भी एक युवक दीनदयाल ओझा की मृत्यु कृष्णाबम थाने के नुआव गांव में हुई थी। इस मामले में दीनदयाल के पिता ने हत्या की प्राथमिकी दर्ज कराई है। उनका कहना है, लड़की वाले मेरे पुत्र को जबरन शादी के लिए अपने गांव नुआव ले गए थे। काशीनाथ तिवारी एवं उनकी बेटी दामाद के ऊपर दीनदयाल के पिता कृष्ण कुमार ने एफआईआर दर्ज कराई है। अभी जो दृश्य आपकी नज़रों के सामने है, यह नया भोजपुर ओपी के मिशन स्कूल के समीप का है। अर्थात भोजपुर चौक से जब आप डुमरांव रेलवे स्टेशन की तरफ बढ़ते हैं, बीच में मिशन स्कूल स्थित है। वहीं आज शनिवार की सुबह झाड़ियों में एक युवक का शव देखा गया। पुलिस ने शव को कब्जे में लिया, पोस्टमार्टम के लिए भेजा, लेकिन कई घंटे तक उसकी पहचान नहीं हुई। दोपहर बाद कुछ लोगों ने बताया इसका नाम गब्बर चौधरी है, यह डुमरांव के कपिल मुनि गेट के पास का रहने वाला है। इसकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं थी, शायद भटकते हुए यहाँ तक आ गया और झाड़ियों में उसका शव मिला। इसकी पहचान को लेकर जो उलझन थी वह समाप्त हो गई है।
वही पंचायत चुनाव से जुड़ी एक महत्वपूर्ण जानकारी है। आज शनिवार को जिलाधिकारी अमन समीर, डीडीसी योगेश कुमार सागर ने समाहरणालय के सभाकक्ष में अधिकारियों के साथ पंचायत चुनाव की तैयारी को लेकर बैठक की। डीएम ने बताया, जिले को पर्याप्त संख्या में ईवीएम प्राप्त हो गई है। हालांकि इस चुनाव में कुछ मतपेटियों का भी इस्तेमाल किया जाना है। उनकी साफ सफाई एवं चुनाव में शामिल होने वाले कर्मियों को 25 जुलाई के उपरांत मतदान की ट्रेनिंग देने की बात भी कही गई। डुमरांव के लोगों के लिए एक अच्छी और कड़क खबर है। वहां की नगर परिषद चेयरमैन भागमनी देवी शनिवार को एसडीपीओ के के सिंह से मिली। उन्होंने नगर परिषद द्वारा पुलिस प्रशासन को ऐसे लॉक उपलब्ध कराए जो नो पार्किंग में खड़ी गाड़ियों के पहिए में लगाए जा सकेंगे। अर्थात अगर आपने गाड़ी नो पार्किंग एरिया में खड़ी की, या तो आपकी गाड़ी में लॉक लगेगा, जुर्माना देना होगा, अथवा अगर आप इससे जाम की समस्या से बचना चाहते हैं तो अपनी आदत में सुधार लाएं और इस तरह की गलती न करें। कुछ लोगों ने इसको लेकर नगर परिषद से पार्किंग की सुविधा उपलब्ध कराने की बात भी कही है, लेकिन आज की खबर फिलहाल इतनी ही है। नगर परिषद डुमरांव ने प्रशासन को ऐसे लॉक उपलब्ध करा दिए हैं जिससे नो पार्किंग में खड़ी गाड़ियों पर ताला लगाया जा सकता है। अब चलने से पहले आपको बता दें, शहर में नए एक्सक्लूसिव शोरूम का शुभारंभ होने वाला। देश की मशहूर शर्ट बनाने वाली कंपनी मुफ्ती का यह शोरूम श्रीचंद मंदिर के सामने 19 जुलाई को खुलेगा। इसके प्रोपराइटर दौलतचंद गुप्ता हैं। आप देख रहे हैं BUXAR KHABAR. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।